हेलो फ्रेंड, मैं हूं निक और आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। सो फ्रेंड, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले ZIM A vs South Africa A के बीच जो सेकेंड ओडीआई मैच होने वाला उसका Dream 11 Team का। सो फ्रेंड, Dream 11 Team देखने से पहले आइए दोनों ही टीमों का प्लेयर्स स्टैट देख लेते हैं, pitch report के बारे में बात कर लेते हैं, उसके बाद Dream 11 Team देखेंगे। तो यहाँ पे हम लोग सबसे पहले बात करने वाले जिम्बाब्वे ए टीम के प्लेयर्स का। तो जैसा कि आपको ही पता है, एक मैच हो चुका है, फर्स्ट ओडीआई मैच कंप्लीट हो, हो चुका है, जिसमें साउथ अफ्रीका ए टीम ने बहुत ही आसानी से विन कर लिया है। और हमने जिन प्लेयरों को अपनी टीम में रखा था लगभग सभी ने बहुत अच्छा परफॉर्मेंस भी किया, और ख़ास करके हमारी टीम के जो कैप्टन और वाइस कैप्टन थे उन्होंने बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस किया फर्स्ट ओडीआई मैच में। सो आइए अब डायरेक्ट बात कर लेते हैं यहाँ पे जिम्बाब्वे ए टीम का परफॉर्मेंस कैसा रहा है। तो यहाँ से बात किया जाए चिबाबे का, तो चिबाबा देखिए आपको ओपनिंग करते हुए दिखाई दे देगा। पिछले मैच में भी हमारी टीम में था और इसने सैंतीस रनों की बहुत ही अच्छी पारी खेली थी। सो यहाँ से चिबाबा को जरूर अपनी टीम में रखिएगा। मारू मन्नी बहुत अच्छा प्लेयर है फ्रेंड, बहुत अच्छा परफॉर्मेंस करके आ रहा है, ओपनिंग करने के लिए आएगा, 82 रन बनाकर आ रहा है पिछले मैच में और अच्छे फॉर्म में नजर आ रहा है। तो यहाँ से मारू मन्नी को भी जरूर अपनी टीम में रखिएगा। मूसा कंडा को छोड़ दिए, उतना कुछ खास परफॉर्मेंस कर नहीं पाए हैं। डी मायर ने सबको सरप्राइज किया है फ्रेंड, और पिछले मैच में नाइन्टी रनों की इन्होंने बहुत ही अच्छी पारी खेली है और साथ ही साथ डी मायर बॉलिंग भी कर लेते हैं फ्रेंड्स। तो यहाँ से डी मायर आपके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, यहाँ से डी मायर को आप जरूर अपनी टीम में रखिएगा। आर काइया को देखिए अगर आप ट्राई करना चाहें तो कर सकते हैं, प्लेयर ठीक ठाक है, जिम्बाब्वे टीम की तरफ से भी खेल चुके हैं और अच्छे खासे ऑलराउंडर है, बैटिंग बॉलिंग दोनों ही कर लेते हैं। सो अगर आप लेना चाहें तो ले सकते हैं। मोटुम्बामी का बात किया तो विकेट कीपर के रूप में आपको दिखाई दे देंगे, लेकिन इस मैच में मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि विकेट कीपिंग में आप रिकल्टन को लीजिएगा, जो साउथ अफ्रीका ए टीम के विकेट कीपर हैं। रिकल्टन देखिए ओपनिंग करने के लिए आते हैं, वही बात किया जाए मोटुम्बामी का तो नंबर छः पे बैटिंग करने के लिए आते हैं और उतना कुछ खास परफॉर्मेंस भी रहा नहीं है। और रिकल्टन ओपनिंग करने के लिए आते हैं तो उनके पास पूरा मौका रहता है बड़ी पारी खेलने का, और प्लेयर भी देखिए बहुत ज़बरदस्त है और डोमेस्टिक लेवल पर बहुत अच्छा परफॉर्मेंस करके आ रहा है रिकल्टन। सो इस वजह से मैं बोलूंगा आप मुटुम्बामी को मत लीजिए, विकेट कीपर के रूप में आप रिकल्टन को अपने टीम में रख लीजिएगा। अब बात करते हैं यहाँ से एम सुम्बा का, तो एम सुम्बा को अगर आप लेना चाहें तो ले सकते हैं। नंबर सात पे बैटिंग करते हुए आपको दिखाई दे देंगे। पिछला मैच में ठीक ठाक इन्होंने तीस रनों की पारी भी खेली थी, साथ ही साथ कुछ ओवर बॉलिंग भी आपको करते हुए दिखाई देंगे। सो अगर आप यहाँ से एम सुम्बा को ट्राई करना चाहें तो कर सकते हैं। एल जोंगवे से देखिए बहुत ज़्यादा उम्मीद था पिछले मैच में, लेकिन इन्होंने बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंट किया है बैटिंग में भी और बॉलिंग में भी, और इसी वजह से फिलहाल यहाँ से एल जोंगवे को हम अपने टीम में नहीं रखेंगे क्योंकि उतने अच्छे फॉर्म में नज़र नहीं आ रहे फ्रेंड, जैसा कि पिछले मैच का परफॉर्मेंस रहा है। सो इसी वजह से एल जोंगवे को नहीं रखेंगे। टीम मुफुज्जा बहुत अच्छा परफॉर्मेंस करके आ रहे हैं, पिछले मैच में चार विकेट लेकर आ रहे हैं, बहुत ज़बरदस्त बॉलर है। सो यहाँ से मुफुज्जा को जरूर अपनी टीम में रखिएगा।
चटारा कुछ खास परफॉर्मेंस किया नहीं फ्रेंड, ना ही बॉलिंग में, और बैटिंग तो खैर बहुत लेट से आता है, बॉलिंग उतना कुछ खास कर नहीं पाए, इसी वजह से चटारा को नहीं लेंगे। यहाँ से चिभांगा को लेना चाहे तो ले सकते हैं, ठीक ठाक बॉलर है। अब बात कर लेते हैं यहाँ से साउथ अफ्रीका ए टीम के प्लेयर्स का। तो यहाँ से बात किया जब मलान का, तो देखिए पिछले वीडियो में भी मैंने आपको बोला था मलान बहुत अच्छा प्लेयर है, ओपनिंग करते हुए बड़ी पारी खेल सकता है और आप देख सकते हैं इन्होंने 82 रनों की बहुत ही अच्छी पारी खेली है। सो बहुत अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं, यहाँ से मलान को आप जरूर अपनी टीम में रखिएगा। और यहाँ से विकेट कीपर में बात किया तो रिकल्टन का मैंने ऑलरेडी बता दिया है, आप स्पेलिंग में गलत हो गया है। सो सो रिकल्टन को आप लोग जरूर अपनी टीम में रखिएगा, ओपनिंग करते हुए आपको दिखाई दे देंगे। पिछला मैच में उतना अच्छा खासा परफॉर्मेंस नहीं रहा, लेकिन फिर भी देखिए विकेट कीपर में तो किसी एक को लेना है। मुटुम्बामी देखिए नंबर छः पे आते उतना कुछ खास कर नहीं पाए और रिकल्टन ओपनिंग करने के लिए आते हैं, तो देखिए यहाँ पे फ़ायदा ज़्यादा रहेगा रिकल्टन को लेने से, मुझे जहाँ तक लगता है। तो इसी वजह से मैं तो सजेस्ट करूँगा आप रिकल्टन को ही विकेट कीपर के रूप में लें, ओपनिंग करते हुए आपको दिखाई दे देंगे। रीजा हेनरिक जो पिछले मैच में हमारी टीम के कैप्टन थे, इन्होंने फिफ्टी रन बनाने के साथ साथ एक विकेट भी निकाला, बहुत अच्छे फॉर्म में नजर आ रहे फ्रेंड। यहाँ से रीजा हेनरी को जरूर अपनी टीम में रखे, ऐसा नहीं कि एक ओवर या दो ओवर बॉलिंग कर रही रीजा हेनरी। रीजा हेनरी के मीडियम फास्ट बॉलर है, साथ ही साथ और अच्छा खासा बॉलिंग कर लेते हैं फ्रेंड, और आपको सात आठ ओवर करते हुए दिखाई दे देंगे आराम से। सो यहाँ से रीजा हेनरिक आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है, जरूर अपनी टीम में रखिएगा। बैटिंग भी अच्छा कर रहा है, बॉलिंग भी अच्छा कर रहा है, और ये साउथ अफ्रीका टीम की तरफ से भी बहुत सारे मैचेस खेल चुका है, सो एक्सपीरियंस भी बहुत ज़्यादा है। सो यहाँ से आर हेनरी को जरूर अपनी टीम में रखिएगा। जेड हमजा को अगर आप ट्राई करना चाहें तो कर सकते हैं, नंबर चार पे आपको खेलते हुए दिखाई दे देंगे। यहाँ से टी ब्रून को आप जरूर अपनी टीम में रखिएगा, नंबर बहुत ही अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं, पिछले मैच में एक सौ तेरह रनों की बहुत अच्छी पारी भी खेल कर आ रहे हैं। सो यहाँ से टी ब्रून को अपनी टीम में ले सकते हैं। एस मुत्थुसामी को अगर ट्राई करना चाहे तो कर सकते हैं, प्लेयर ये भी ज़बरदस्त है, बॉलिंग अच्छा खासा रहा था पिछले मैच में, इकलौते बॉलर रहे थे साउथ अफ्रीका टीम की तरफ से जिन्होंने पूरा दस ओवर कंप्लीट किया था, बॉलर बहुत ज़बरदस्त है। सो अगर आप एस मुथुसामी को लेना चाहे तो ले सकते हैं। डी प्रिटोरियस को तो जरूर अपनी टीम में रखिएगा, बहुत ज़बरदस्त बॉलिंग पिछले मैच में हमारे टीम के वाइस कैप्टन थे और इन्होंने बहुत ज़बरदस्त बॉलिंग करते हुए तीन विकेट निकाला हुआ है। सो यहाँ से डी प्रिटोरियस को भी जरूर अपनी टीम में रखिएगा। फेलुक्वायो को भी ट्राई कर सकते हैं, देखिए सीनियर प्लेयर है फेलुक्वायो, साउथ अफ्रीका टीम की तरफ से बहुत सारे मैचेस खेल चुका है फ्रेंड, एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा है, बैटिंग बॉलिंग दोनों ही अच्छा कर लेता है। सो यहाँ से फेलुक्वायो को लेना चाहे तो ले सकते हैं। एस मंगला को छोड़ दीजिएगा, कुछ खास प्लेयर नहीं है। स्टोरमैन को भी छोड़ दीजिएगा। यहाँ से एल सी पमला आपके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाले, बहुत ज़बरदस्त प्लेयर है। पिछले वीडियो में भी मैंने आपको बोला था, अगर आपने वीडियो देखा होगा तो आपको पता होगा एल सी पमला को आपने लिया भी होगा अपने टीम में, अगर आपने वीडियो देखा होगा तो। सो यहाँ से एल सी पमला को आप जरूर अपनी टीम में रखिएगा। अब बात करते हैं यहाँ से pitch report की, उसके बाद डायरेक्ट देखेंगे Dream 11 Team.
तो देखिए ये मैच भी हरारे में ही होने वाला है और पिछला मैच भी हरारे में ही हुआ था और आप देख सकते हैं पिछले मैच में 320 रन गया था और दोनों ही टीमों ने खास बात यह रहा कि 300 प्लस स्कोर बनाया था फ्रेंड। अब पिछले वीडियो में मैंने आपको बहुत क्लियरली बोला था कि पिच बैटिंग फ्रेंडली रहने वाला है और आप देख सकते हो पूरा मतलब प्योर बैटिंग फ्रेंडली पिच देखने को मिला है पिछले मैच में और दोनों ही टीमों ने 300 प्लस स्कोर बनाया हुआ है। साथ ही साथ पिछले वीडियो में मैंने आपको ये भी बोला था कि यहाँ पे स्पिनर्स के मुकाबले फास्ट बॉलर को ज़्यादा विकेट मिलने वाला है और आप देख सकते हैं पिछले मैच में टोटल तेरह विकेट गिरा, जिसमें से सात विकेट फास्ट बॉलर को मिला है और पांच विकेट स्पिनर्स को मिला है। आप देख सकते हैं यहाँ पे स्पिनर्स के मुकाबले फास्ट बॉलर को ज़्यादा विकेट मिल रहा और एक रन आउट हुआ था। सो, देखिए इस पिच को इस मैच में बैटिंग फ्रेंडली पिच मानते हुए और साथ ही साथ स्पिनर्स के मुकाबले यहाँ पे फास्ट बॉलर को ज़्यादा हेल्प मिलेगा, इन्हीं सब बातों को ध्यान में रखते हुए आज का हमने Dream 11 Team तैयार किया हुआ है। तो आइए अब डायरेक्ट Dream 11 Team देख लेते हैं। उससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट रहेगा कि यहाँ तक आपने वीडियो को देख लिया है और अभी तक यार आपने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, क्योंकि आपके एक लाइक और एक सब्सक्राइब से फ्रेंड हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है और आपका लाइक और सब्सक्राइब करना ही हमारे मेहनत का फल होता है। सो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए अगर अभी तक नहीं किए हैं तो। आइए अब बात कर लेते हैं यहाँ पे विकेट कीपर सेक्शन की। सबसे पहले तो विकेट कीपर में देखिए परसेंटेज के साथ जाइएगा तो 10 मैच में से आप 8 बार कम से कम हारिएगा अगर आप परसेंटेज को देखकर टीम बनाते हैं तो। तो यहाँ से मैं तो कहूँगा रिकल्टन को ले लीजिए, परसेंटेज को देखकर मत मुटुम्बामी को अपनी टीम में ले लीजिएगा, क्योंकि मुटुम्बामी का बैटिंग बहुत लेट से आता है और रिकल्टन आपको ओपनिंग करते हुए दिखाई दे देगा और प्लेयर भी बहुत ज़बरदस्त है, डोमेस्टिक क्रिकेट में बहुत अच्छा परफॉर्मेंस करके आ रहा है। एस केसिल इस मैच में भी नहीं खेलने वाले। अब बात करते हैं यहाँ से बैटिंग की। तो बैटिंग में यहाँ से रीजा हेनरी को तो आप जरूर अपनी टीम में रखिएगा, ओपनिंग करते हुए आपको, ओपनिंग नहीं नंबर तीन पे आपको बैटिंग करते हुए दिखाई दे देगा। साथ ही साथ छः सात ओवर बॉलिंग भी करने वाला है और विकेट भी लेगा। सो यहाँ से रीजा हेनरी को ले लीजिएगा। जे मलान बहुत अच्छे फॉर्म में, लास्ट मैच में हाफ सेंचुरी भी करके आ रहे हैं, सो जे मलान को भी ले लीजिएगा। मूसा कंडा कुछ खास प्लेयर नहीं है, छोड़ सकते हैं। आर कैया को अगर आप दो तीन टीम बना रहे तो ट्राई कर सकते हैं। जेड हमजा को भी ट्राई कर सकते हैं। यहाँ से इंपॉर्टेंट रहेगा टी मारूमानी, बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है, इसको जरूर अपनी टीम में रखिएगा, बहुत अच्छे फॉर्म में भी है। टी मारूमा नहीं खेलेगा, छोड़ दीजिएगा। टीडी ब्रून बहुत अच्छे फॉर्म में, पिछले वीडियो में भी मैंने आपको बोला था टीडी ब्रून बहुत ज़बरदस्त प्लेयर है, डोमेस्टिक क्रिकेट में ये भी बहुत अच्छा परफॉर्मेंस करके आ रहा है और पिछले मैच में सेंचुरी भी किया हुआ है। सो यहाँ से टीडी ब्रून बहुत अच्छे फॉर्म में, इनको जरूर अपनी टीम में रखिएगा। बी चारी को छोड़ दीजिएगा।
नेन हुंजी को छोड़ दीजिएगा और इसके नीचे कुछ खास प्लेयर नहीं है जिनको लेना चाहिए। अब डायरेक्ट बात करते हैं यहाँ से ऑलराउंडर्स की। तो ऑलराउंडर में ऐसे चिबाबा को जरूर अपनी टीम में रखिएगा, बहुत अच्छे फॉर्म में ओपनिंग करते हुए आपको दिखाई दे देंगे। प्रिटोरियस बहुत अच्छे फॉर्म में पिछले मैच में तीन विकेट लेकर आ रहे, साथ ही साथ प्रिटोरियस बैटिंग भी अच्छा खासा कर लेते हैं। तो यहाँ से प्रिटोरियस को जरूर अपनी टीम में रखिएगा। रेयान बर्ल का देखिए कंफर्म नहीं है, खेलेगा कि नहीं खेलेगा। अगर बाई चांस इस मैच में खेलता है तो रेयान बर्ल को हम जरूर अपनी टीम में रखेंगे और किस प्लेयर के जगह पर रखेंगे ये चीज़ हम आप लोगों को TELEGRAM पे बता देंगे। सो अगर अभी तक आप मेरे TELEGRAM पे ज्वाइन नहीं हुए तो वीडियो का एंड होते ही आप लोग TELEGRAM पे सबसे पहले ज्वाइन ज्वाइन हो जाइएगा। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने अपने TELEGRAM का लिंक दे दिया है, आप लिंक पे क्लिक करके TELEGRAM पे ज्वाइन हो सकते हैं। अगर कोई दिक्कत होता है तो आप वीडियो के नीचे कमेंट कर दीजिएगा, हम आपके कमेंट का रिप्लाई कर देंगे। यहाँ से एल जोंगवे का फॉर्म को देखते हुए मुझे कुछ खास लग नहीं रहा, मे भी हो सकता है जोंगवे के जगह पे इस मैच में रयान बर्ल को मौका मिल सकता है। एस मुत्थुसामी बहुत अच्छे फॉर्म में, अगर आप लेना चाहे तो ले सकते हैं। डब्लू लेवे का कंफर्म नहीं है, खेलेगा कि नहीं खेलेगा। डी मायर आपको 100% खेलते हुए दिखाई दे देगा, पिछले मैच का स्टार प्लेयर है, 96 रन बना के आ रहा है, साथ ही साथ कुछ ओवर बॉलिंग भी करने वाला है। सो यहाँ से डी मायर को जरूर अपनी टीम में रखिएगा। जी स्टूरमैन को छोड़ दिया और यहाँ से बी इवैन को छोड़ दिए, कुछ खास प्लेयर ये लोग नहीं है। अब बात करते हैं यहाँ से बॉलिंग की। तो बॉलिंग में यहाँ से देखिए चटारा को छोड़ सकते हैं कि वो उतना कुछ खास बॉलिंग अभी कर नहीं रहा और हाल के दिनों में भी देखा गया उतना कुछ खास बॉलिंग किया नहीं है इन्होंने। फेलुक्वायो देखिए मेन चीज़ है फेलुक्वायो को लेने का कि ये बैटिंग भी कर लेते हैं फ्रेंड। बॉलिंग के लिए मैं सिर्फ नहीं ले रहा हूँ, इनका बैटिंग को भी देखते हुए साथ ही साथ बॉलिंग में विकेट टेकर बॉलर है। सो इन सब बातों को ध्यान में रखते हो और एक्सपीरियंस इनके पास बहुत ज़्यादा है फ्रेंड, कभी भी मतलब कि मैच को टर्न करने का पूरा मादा रखते हैं। सो यहाँ से फेलुक्वायो को आप जरूर अपनी टीम में रखिएगा, इंपॉर्टेंट प्लेयर रहने वाला है, एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा है और एक्सपीरियंस प्लेयर का मतलब परफॉर्मेंस किसी भी मैच में निकल जाता है। तो यहाँ से फेलुक्वायो को जरूर अपनी टीम में रखिएगा। मगला को छोड़ सकते हैं, नयाचू को छोड़ दीजिएगा। मुफुज्जा बहुत अच्छे फॉर्म में, पिछले मैच में चार विकेट भी लेकर आ रहा है, सो मुफुज्जा को भी जरूर अपनी टीम में रखिएगा। अब बात करते हैं यहाँ से जूनियर डाला का, तो देखिए प्लेयर तो ये भी ठीक ही ठाक है, लेकिन फिलहाल अभी खिलाया नहीं जा रहा है और इस मैच में भी चांस है कि नहीं खेलने वाले हैं। सो यहाँ से डाला को मत लीजिएगा। एंडी लोबू नहीं खेलने वाला है, डुपा विलन भी नहीं खेलेंगे। लूथो सिपामला बहुत अच्छे फॉर्म में, इनको जरूर अपनी टीम में रखिएगा और तीन विकेट लेकर भी आ रहे हैं और विकेट टेकर बॉलर है। तो यहाँ से सिपामला इंपॉर्टेंट रहने वाला और इसके नीचे कुछ खास प्लेयर नहीं है जिनके बारे में बात किया जाए। चिंभंगा को अगर आप ट्राई करना चाहे तो कर सकते हैं, दो तीन टीम बना रहे तो एक टीम में ट्राई कर लीजिएगा। अब बात करते हैं यहाँ से कैप्टन और वाइस कैप्टन की।
देखिए कैप्टन के लिए तो मैं बोलूँगा अभी भी आर हेनरी की आपके लिए सबसे बेस्ट रहने वाला है। रीज़न ये है कि देखिए ये बैटिंग तो बहुत अच्छा कर ही रहा है, साथ ही साथ ये एडवांटेज ये दे रहा है कि छः सात ओवर बॉलिंग भी करेगा और बॉलिंग भी ठीक ही ठाक कर रहा है। पिछले मैच में इसका बॉलिंग बहुत अच्छा रहा है और विकेट भी लिया हुआ है। सो इस वजह से मुझे लगता है कि आर हेनरिक आपके लिए कैप्टन के लिए सबसे बेस्ट रहने वाला है, क्योंकि ये आपको बैटिंग बॉलिंग दोनों में पॉइंट दिलाएगा और एक्सपीरियंस भी कूट कूट के भरा हुआ है। सो यहाँ से आर हेनरी को आप कैप्टन बना सकते हो और वाइस कैप्टन यहाँ से आप डी प्रिटोरियस को बना दीजिए या फिर जे मलान को बना सकते हो। मुझे ज़्यादातर बेटर लग रहा है डी प्रिटोरियस, क्योंकि डी प्रिटोरियस बॉलिंग बहुत अच्छा कर रहा है फ्रेंड। पिछले मैच में तीन विकेट भी लेकर आ रहा है। और देखिए डी प्रिटोरियस एक ऐसा प्लेयर है जो हर मैच में विकेट लेता है, बहुत कम ही बार ऐसा होता है कि विकेटलेस ये जाता है। हर मैच में दो या तीन विकेट आराम से लेता है, कभी कभी चार पाँच विकेट भी ले लेता है। और साथ ही साथ बता दूँ कि डी प्रिटोरियस को अगर बैटिंग मिलता है तो बैटिंग में भी बड़ी पारी खेल सकता है। सो यहाँ से D Pretorius vice captain vice captain के लिए सबसे बेस्ट रहेगा। इसके अलावा देखिए अगर आप दो तीन टीम बना रहे तो पहले टीम में तो आप आर हेनरिक और डी प्रिटोरियस को ही कैप्टन वाइस कैप्टन बना दीजिए। दूसरे टीम में आप ऐसा कर सकते हैं कि जे मलान को कैप्टन बना सकते हैं और वाइस कैप्टन यहाँ से लूथो सिपमला को बना सकते हैं। सिपमला भी पिछले मैच में अच्छा बॉलिंग करके आ रहा है, तीन विकेट लेकर आ रहा है। इसके अलावा अगर मान लीजिए आप तीसरा टीम बना रहे हैं तो वहाँ पे टी डी ब्रून को कैप्टन बना दीजिएगा और वाइस कैप्टन डी मायर को बना दीजिएगा। डी मायर भी बहुत अच्छा प्लेयर है। और अगर चौथा टीम बना रहे हो और थोड़ा रिस्क लेना चाहते हैं तो डी मायर को आप कैप्टन बना दीजिएगा और वाइस कैप्टन यहाँ से मुफुज्जा को बना दीजिएगा। मुफुज्जा जो पिछले मैच में सबसे सक्सेसफुल बॉलर रहा था और चार विकेट लिया था, सो इसको वाइस कैप्टन बना सकते हो। सो देखिए जो मुझे सबसे बेस्ट लगा मैंने आपको बता दिया, रीजा हेनरिक मुझे सबसे बेस्ट लग रहा है और वाइस कैप्टन के लिए कैप्टन के लिए रीजा हेनरिक सबसे बेस्ट लग रहा है और वाइस कैप्टन के लिए डी प्रिटोरियस सबसे बेस्ट लग रहा है। और देखिए फिलहाल के लिए तो यही हमारी फाइनल Dream 11 टीम रहेगी। अगर बाई चांस टॉस के बाद मुझे इस टीम में कुछ चेंजेस करना पड़े तो मैं जो भी चेंजेस करूंगा आप लोगों को TELEGRAM पे बता दूंगा। सो अगर आप लोग TELEGRAM पे अभी तक ज्वाइन नहीं हुआ तो जल्दी से ज्वाइन हो जाइए। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको TELEGRAM का लिंक मिल जाएगा। साथ ही साथ देखिए अगर मान लीजिए लिंक पे क्लिक करने के बाद भी कोई दिक्कत हो रहा है, आप ज्वाइन नहीं हो पा रहे TELEGRAM पे, तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हो। इंस्टाग्राम पे मैं आपको बता दूंगा कि कैसे आपको TELEGRAM पे ज्वाइन होना है। तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने अपने इंस्टाग्राम का लिंक भी दे दिया है, सो आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हो। साथ ही साथ इंस्टाग्राम पे इंस्टाग्राम पे हम लोग बातचीत भी कर सकते हैं फ्रेंड, जो भी आपको दिक्कत हो आप इंस्टाग्राम पे ही बता सकते हो। खैर इस वीडियो से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम होगा आप मुझे कमेंट करके ही बताइएगा, क्योंकि यहीं पे मैं आपको रिप्लाई कर दूंगा फ्रेंड। इंस्टाग्राम पे बहुत ज़्यादा मैसेज आता है, सो वहाँ पे रिप्लाई करना थोड़ा मुश्किल होता है, लेकिन यहाँ पे मैं अगर आप कमेंट करते हो तो मैं आपको संग संग रिप्लाई कर दूंगा।
सो, आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा है, और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, और साथ ही साथ TELEGRAM पे भी ज़रूर ज्वाइन हो जाइएगा। और देखिए जिसका कमेंट मुझे सबसे अच्छा लगेगा उसका कमेंट को मैं लाइक भी दूंगा, हर्ट भी दूंगा, साथ ही साथ उसका कमेंट को मैं पिन भी कर दूंगा ताकि कमेंट बॉक्स में सबसे पहले उसी का कमेंट दिखाई दे। सो आप लोग कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, कमेंट जरूर कीजिएगा। सो इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।